के परिवार में परिवहन चालक सदस्यों की संख्या एवं उनका साप्ताहिक पेट्रोल उपयोग लीटर के बीच के संबंधों का अध्ययन करने हेतु निम्न सूचनाएँ दी गई हैं। परिवारों में परिवहन चालक सदस्यों की संख्या तीन पाँच दो चार तीन छः एक है। साप्ताहिक पेट्रोल का उपयोग लीटर में एक ग्यारह पॉइंट पाँच, इक्कीस, चौदह पॉइंट पाँच, पंद्रह पॉइंट पाँच, सात, बाईस पॉइंट पाँच और दस है। तो इस तरह से हमने कोष्टक बना लिया है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले इसका टोटल मारते हैं तो इसका टोटल आता है चौबीस और इसका टोटल आ जाता है एक सौ दो। ओके, तो इस प्रकार से हमने इसका टोटल मार लिया है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम यहाँ पर देखेंगे कि आर बराबर यहाँ पर ज्ञात करते हैं, यहाँ पर चौबीस और एक हो गया है। अब उसके बाद एन बराबर हमारे पास सात है। ओके, और एक्स बार बराबर ज्ञात करते हैं तो ये सिग्मा एक्स है और ये सिग्मा वाई, तो सिग्मा एक्स बट्टे में एन बराबर मध्यक ज्ञात करते हैं। अब यहाँ पर यहाँ ध्यान रखना है, एक्स बार ज्ञात करते हैं तो यहाँ पर आया है चौबीस और यहाँ पर आया तो एन बराबर कितना दिया है, सात दिया है। तो सात से भाग करते हैं तो तीन पॉइंट तैंतालीस इसका आंसर आता है। अब इसी प्रकार से हम लोग बाई बार ज्ञात करते हैं तो सिग्मा बाई बट्टे में एन ऐसा लिख देना है। उसके बाद हमको क्या करना है यहाँ पर, तो यहाँ पर करना है कितना आया है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारे पास आया है एक सौ दो बट्टे में कितना है, सात है। भाग करते हैं तो चौदह पॉइंट सत्तावन इसका आंसर आता है। अब यहाँ पर ध्यान में रखने जैसी बातें हैं कि एक्स बार और एक्स बार और वाई बार अपूर्णांक में है, चल वाई का मूल्य अपूर्णांक में है, इसमें दशांक के बाद एक अंक है, इसलिए वाई की कीमत को दस से गुणा करके पाँच से भाग दे सकते हैं, बराबर। इसलिए हम लोग ए बराबर इसका तो तीन मान लेते हैं क्योंकि ये तो पूर्णांक में है और ये अपूर्णांक में है, पॉइंट के बाद यानी दशमलव के बाद एक ही संख्या है अपूर्णांक में, इसलिए अब हम लोग क्या करेंगे और b बराबर हमको कितना लेना पड़ेगा, तो यहाँ पर हम लोग चौदह पॉइंट पाँच ले लेते हैं, सात नहीं लेते हैं, क्योंकि हम लोग चौदह पॉइंट पाँच घटाएंगे तो ये ऐसी संख्या सब यू बी में पूर्णांक में आएगी, जो सवाल करने में थोड़ी सरलता प्राप्त होगी, बराबर। ऐसा हम लोग लेते हैं, ये हमारा नया चल है, तो नया चल हम लोग यू लेते हैं, तो यू बराबर हमारे पास क्या आता है, एक्स बार माइनस ए बट्टे में सी एक्स। तो एक्स बार हमारे पास कितना है, तो यहाँ एक्स है और यहाँ पर ए बराबर तीन लिया है और सी एक्स हम लोग एक ले लेते हैं, बराबर। ऐसे ही वी ज्ञात करते हैं, दूसरा नया चल है वी, तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, यहाँ पर दस लिखते हैं और बाई माइनस हम लोग यहाँ बी लिखते हैं बट्टे में सी बाई। तो इसको क्या करेंगे, यहाँ पर दस लिखेंगे, यहाँ बाई आ जाता है और बी की जगह पर हमने चौदह पॉइंट पाँच ले लेते हैं और बट्टे में कितना है, यहाँ पर पाँच से भाग देते हैं तो सब संख्याएं सही तरह से आ जाती हैं। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं तो कैसे करेंगे, तो यहाँ u बराबर लिखा हुआ है तो हमने माना था x माइनस तीन बट्टे में एक, यहाँ v बराबर हमको क्या लेना है, दस बाई माइनस चौदह पॉइंट पाँच बट्टे में पाँच लेना है। ओके, उसके बाद हम लोग यहाँ लिखते हैं तो ध्यान रखना है, जैसे हम लोग तीन एक्स की जगह पर तीन, तीन में से तीन घटाते हैं तो जीरो हो जाता है यहाँ पर, और अगर ये संख्या बड़ी है तीन से तो प्लस में आंसर आएगा, जैसे ये बड़ी है तीन से तो प्लस में आएगा। पाँच में से तीन घटाते हैं और एक से भाग देते हैं तो हमारे पास दो आता है, दो में से तीन घटाते हैं तो माइनस एक आता है, माइनस एक को एक से भाग देते हैं तो माइनस का एक। इस प्रकार से ये प्रक्रिया करते जाने हैं और यहाँ पर तीन माइनस दो यहाँ पर तीन आ जाता है। तो इसी प्रकार से इसको देखना है। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, ग्यारह पॉइंट पाँच में से चौदह पॉइंट पाँच, यहाँ पर चौदह पॉइंट पाँच है, चौदह पॉइंट पाँच घटाते हैं तो हमारे पास पॉइंट में पाँच में से पॉइंट पाँच घट गया जीरो, यानी चौदह में से ग्यारह घटाते हैं तो तीन आता है। तो ये संख्या छोटी है इसलिए माइनस का होगा। और यहाँ पर हम लोग देखते हैं पाँच से भाग देते हैं, बराबर, तो तीन आता है, उसमें दस से गुणा करना है, दस से गुणा कर देते हैं तो तीस हो जाता है, पाँच से भाग देते हैं तो छः आ जाता है। फिर से देखते हैं इक्कीस में से हम लोग घटाते हैं, कितना घटाएंगे, चौदह पॉइंट पाँच घटाते हैं तो हमारे पास चौदह यानी साढ़े छः आता है, साढ़े छः में दस का गुणा करते हैं तो पैंसठ हो जाता है, और पैंसठ में पाँच से भाग देते हैं तो हमारे पास तेरह पंजे पैंसठ यानी तेरह प्लस में आता है, क्योंकि ये बड़ा है संख्या इससे। इसी प्रकार से चौदह पॉइंट चार पाँच में से चौदह पॉइंट पाँच घटाते हैं जीरो आता है, तो यहाँ पर जीरो ही आंसर आएगा। इसी प्रकार से ये प्रक्रिया करते जानी है। तो यहाँ पर आता है दो, यहाँ पर माइनस का पंद्रह, यहाँ पर सोलह, यहाँ पर नौ और यहाँ पर एक आ जाता है। ये है सिग्मा यू, सिग्मा यू है और ये है सिग्मा वी. ओके, अब हम लोग इनका गुणा करते हैं तो छः का पड़ा जीरो बार पढ़ेंगे तो जीरो आता है और तेरह दूनी छब्बीस आता है, और जीरो का गुणा एक से करेंगे तो जीरो और एक दूनी एक, दो एकन दो, तो पंद्रह का पड़ा जीरो बार पढ़ेंगे तो जीरो आता है, और उसी के बाद हम लोग सोलह तिया अड़तालीस हो जाता है, नौ दूनी अठारह आता है, बराबर, दोनों माइनस है प्लस में, तो सिग्मा यू वी बराबर इसका टोटल होता है चौरानवे। इसी प्रकार से इनका वी यू का वर्ग करते हैं तो यहाँ जीरो, दो का वर्ग चार हो जाता है, एक का वर्ग हो जाता है हमारे पास।
एक आता है, माइनस का वर्ग करते हैं तो प्लस में आता है, एक का वर्ग एक आता है, यहाँ पर जीरो का वर्ग जीरो, तीन का वर्ग नौ और यहाँ पर चार। तो सिग्मा यू स्क्वायर बराबर आता है उन्नीस। वी स्क्वायर देखते हैं तो छः का वर्ग होता है छत्तीस, तेरह का वर्ग होता है वन सिक्स नाइन, जीरो का जीरो, दो का वर्ग चार और पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस और दो सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन और नौ का वर्ग होता है। तो यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर आता है नौ का वर्ग इक्यासी हो जाता है और इनका टोटल करते हैं वी स्क्वायर बराबर कितना आ जाता है तो यहाँ पर सात सौ इकहत्तर इसका आंसर आ जाता है। अब हम लोग आगे करते हैं, आर ज्ञात करते हैं, आर का सूत्र लिखते हैं, आर बराबर sigma N sigma U V minus sigma U sigma V, ये इसका आंसर ये सूत्र है। अब इसके बाद हम लोग एक सूत्र लिखते हैं, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर N sigma V square minus sigma U का होल स्क्वायर, ओके, गुणा N sigma V square minus sigma V का होल स्क्वायर। उसके बाद हम लोग यहाँ लिखते हैं एन बराबर कितना है, तो एन बराबर सात है और सिग्मा यू बराबर दिया गया है, यू वी बराबर चौरानवे है, तो यहाँ चौरानवे लिख देते हैं। यू बराबर यहाँ पर लिखोगे तो यहाँ यू बराबर तीन और सिग्मा वी बराबर एक है, तो तीन गुणा एक इसका आंसर आता है। अब यहाँ पर देखेंगे आगे लिखते हैं तो यहाँ पर एन बराबर सात है, यू स्क्वायर तो यू स्क्वायर उन्नीस है, तो यहाँ पर लिखते हैं उन्नीस माइनस और यू बराबर कितना है तीन है और v बराबर यू का होल स्क्वायर करना है गुणा, फिर लिखते हैं एन सात है, सिग्मा वी बराबर सिग्मा वी बराबर सात सौ इकहत्तर है, तो सात सौ इकहत्तर हमने लिखा यहाँ पर, और यहाँ पर सिग्मा वी बराबर एक है तो इसका होल स्क्वायर कर दिया। सात का गुणा कर देते हैं तो हमारे पास कितना आता है, सात चौको अट्ठाईस, सात निम तिरसठ और दो पैंसठ, यानी सात सौ अट्ठावन आता है, पाँच छः सौ अट्ठावन आता है और तीन एकन तीन। अब उन्नीस का गुणा करते हैं, उन्नीस तिया एक सौ तैंतीस होता है और तीन का वर्ग नौ हो जाता है, गुणा इसका करते हैं तो सात एकन सात, सात सत्ते उनपचास, हासिल चार, सात सत्ते उनपचास, तीन तिरपन, तो कितना आ जाता है तिरपन सत्तावन सत्तानवे आता है एक। अब यहाँ पर इसमें से इसको घटा देते हैं तो कितना आता है छः सौ पचपन इसका आंसर आ जाता है। यहाँ इसमें से नौ घटाते हैं तो नौ घटाते हैं तो हमारे पास एक सौ चौबीस आ जाता है और इसमें से इसको घटाते हैं तो यहाँ पर तिरपन सौ छियानवे इसका आंसर आता है। उसके बाद छः सौ पचपन लिखते हैं और यहाँ पर इन दोनों का गुणा कर देते हैं। तो इन दोनों का गुणा करते हैं तो हमारे पास कितना आता है, तो यहाँ पर आता है छः लाख उनसत्तर हज़ार एक सौ चार आ जाता है। इसका वर्गमूल करते हैं किसका, नीचे वाले का, यानी छः लाख उनसत्तर हज़ार एक सौ चार का वर्गमूल करते हैं तो आठ सौ सत्रह पॉइंट निन्यानवे आता है। और आर बराबर इससे भाग देते हैं तो आर बराबर हमारे पास आ जाता है जीरो पॉइंट अस्सी। तो जिसका आर बराबर जीरो पॉइंट अस्सी आया है। इस प्रकार से ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।